Friend, welcome back to my YouTube channel HelpMeet में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि जैसे आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाते हैं, कोई भी ऐप को अपडेट करते हैं या डाउनलोड करते हैं, लेकिन आपका प्ले स्टोर वर्क नहीं कर रहा है, प्रॉब्लम कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। बस आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आप सही तरीके से अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, फिक्स कर पाएंगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, मोबाइल की सेटिंग्स पर जाएंगे, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको एक देखने को मिलेगा आपके फ़ोन में ऐप्स का ऑप्शन। ऐप्स में क्लिक करेंगे, अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा Google Play Store. आपको Google Play Store के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको थोड़ा सा नीचे जाएंगे, सबसे पहले आपको यहाँ पर चेंज सिस्टम सेटिंग में क्लिक करके इस परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद बैक होकर वापस आएंगे, स्टोरेज में क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको क्लियर कैचे और क्लियर डाटा करके ओके कर देना है। इतना करने के बाद आपको मेन चीज़ ध्यान देनी है कि परमिशन में क्लिक करके यहाँ से आपको सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। परमिशन अलाउ करने के बाद वापस आएंगे, अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करेंगे, फिर प्ले स्टोर को ओपन करेंगे, प्रोफाइल में क्लिक करेंगे, प्ले प्रोटेक्ट में क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको इसको टर्न ऑन करना है। इसके बाद आपका जो प्ले स्टोर में जो प्रॉब्लम हो रही थी अपडेट वाली, डाउनलोडिंग वाली, वो सभी प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.